आद्र मानसुनी वन येवन 100-200 cm वर्षा वाले शेत्रों में पाय जाते हैं इनमें पेड उंचे होते हैं कुछ बड़े और सदाबहार पेड होते हैं इनके नीचे जाणियां वर लताएं भी होती हैं येवन मुख्यता 36 गड के अधिकांश भाग पूर्वी उत्तर प्रदेश, बिहार, बंगाल, ओडिशा, आदी राजियों में पाय जाते हैं यहां के प्रमुख व्रिक्ष, साल, सागौन, शीशम, आवला, नीम, आमव, चंदन हैं इनके अलावा खैर, कोसम, अरजुन, आदी व्रिक्ष भी होते हैं आद्र मानसूनी वन सदाबहार वनों की तुलना में अधिक सघन नहीं होते हैं और पेडों की उचाई भी अपेक्षा कृत कम होती है शुष्क मानसूनी वन शुष्क सूखे मानसूनी वन उन शेत्रों में पाय जाते हैं जहां वर्षा की मात्रा कम अर्थात सतर से सो सेंटिमीटर के बीच होती है। इनमें अधिकांश पेड़ों के पत्ते गर्मी में ज़ड जाते हैं। येवन कम घने होते हैं और इनमें पेड़ों के नीचे ज़ाणियां कम होती हैं। जिस कारण यहां जमीन पर घास उगाती है। येवन पंजाब, हरियाना, पूर्वी राजस्थान, गुजरात, पश्शिम, मध्यप्रदेश, महरास्ट्र और करनाटक के अधिकांश शेत्रों में पाए जाते हैं। यहां के प्रमुख व्रिक्ष सागोन, तेंदू, पलाश, खैर, महुआ तथा शीशम हैं। इन शेत्रों के बहुत बड़े भाग के जंगलों को क्रिशी कार्य हेतु साफ कर दिया गया है। तीसरा, काटेदार जाड़ी वाले वन, जिन भागों में वर्षा की मात्रा 70 cm से कम होती है, वहां काटेदार जाड़ियां और पेड जैसे बबूल, बेर, खैर, आदी व्रिक्ष पाए जाते हैं। ये वन सघन नहीं होते, पेड दूर-दूर होते हैं, जिनके बीच में घास और काटेदार जाड़ियां होती हैं। ऐसे वन, राजस्थान, हरियाणा, गुजरात के मरुस्थलिय शेत्रों में पाए जाते हैं। वर्षा की कमी के कारण, इनवनों में काटेदार जाड़ियां और कटीले व्रिक्ष ही उकते हैं। व्रिक्ष छोटे और कम मोटाई के तने वाले होते हैं।